हेलो गाइस, मैं Hardeep Singh from Gati group of classes आप सभी का स्वागत करता हूं। गाइस, आज की जो हमारी वीडियो है वो हमारा पार्ट टू है themes of painting and overview का, जो कि हम प्योर MCQs कर रहे हैं, that is based on NCERT. Already हम पैनोरमिक के ऊपर बेस्ड जो MCQs हैं वो ऑलरेडी हम एक सीरीज पूरी की पूरी कर चुके हैं, लास्ट ईयर भी हमने की है। तो ऑब्वियस सी बात है अभी हम सिर्फ और सिर्फ एनसीईआरटी पे फोकस करेंगे। तो शुरू करते हैं बिना कोई टाइम वेस्ट किए। तो सबसे पहले हमारे पास देखिए अभी Rasik Priya is a dash क्या है, पोइट्री है, नोवेल है, शॉर्ट स्टोरी है, फिल्म है, that is a poetry. ठीक है, Rasik Priya translated as dash, that is the answer is B, connoisseur's delight. ठीक है, dash is replete with complex poetic interpretation composed to incite aesthetic pleasure to elite courtiers को आ, मतलब उनकी खुशहाली के लिए, उनके खुश करने के लिए ऐसी कौन सी चीज बनाई गई थी? लौर चंदा थी, बिहारी सतसई थी, रसिक प्रिया या Kavi Priya. So the answer is Rasik Priya. Rasik Priya was composed in which language? कौन सी लैंग्वेज में इसको बनाया गया? That is in Braj भाषा। कौन सी भाषा? ब्रज भाषा। ठीक है, Who composed Rasik Priya in Braj Bhasha? That is the answer is Keshav Das. Keshav Das ji ने जो है इसको कंपोज किया है, बनाया है। Who was the court poet of Raja Madhukar Shah of Orkha? ठीक है, कौन था उनका court poet? That answer is Keshav Das, क्योंकि पीछे पीछे भी हमने किया है, केशव दास जी ने रसिक प्रिया बनाया, तो ऑब्वियस सी बात है यहाँ पे court poet of Raja Madhukar Shah is also Keshav Das. In 1591 किसके टाइम पीरियड में केशव दास कोर्ट पोइट थे? ऑब्वियस सी बात है राजा मधुकर शाह, है ना। तो dash explore various emotive states such as togetherness, guilt, aftermath, anger etcetera, है ना। तो ऑप्शंस are here Kavi Priya, Rasik Priya, Bihari Satsai, Laurchanda. The answer is Rasik Priya, जिसमें हमें टुगेदरनेस के जो इमोटिव जितनी भी स्टेट्स हैं उनके बारे में हमें एक्सप्लेन किया गया है। रसिक प्रिया में और भी जैसे कि किस करेक्टर के द्वारा इन चीजों को दिखाया गया है, that is through Radha and Krishna, क्योंकि उनको दिखाया है ना कि भाई वो नाराज होते हैं, वो गुस्सा होते हैं एक दूसरे से, है ना, और प्यार भी करते हैं, तो that is Radha and Krishna ji की हेल्प से उनको पोर्ट्रे करके यहाँ पे ये चीजें जो है उनको बनाया गया है। ठीक है, from the following which one of the another poetic work that is by Keshav Das, कौन सा है? The answer is Kavi Priya. मतलब कि दो प्रिय दो उन्होंने बनाए हैं, दोनों के नाम के पीछे प्रिया लगता है, the one is Rasik Priya and the one is Kavi Priya. हो सकता है कि प्रिया उनका फेवरेट नाम हो, ठीक है ना। तो Kavi Priya was composed by whom? Obvious सी बात है, that is the answer is Keshav Das. Kavi Priya को किसके ऑनर में लिखा गया था? That the answer is Rai Parveen.
Who was Rai Parveen, कौन थे? That he was a courtesan. जैसे कि हमने पहले भी बात की है, रसिक प्रिया, कवि प्रिया, इन सभी को आ, मतलब कि कोर्टिशियंस के लिए, उनको आ, खुश रखने के लिए, उनकी फेवर में ये चीजें लिखी जाती थी, ठीक है ना। अभी Rai Parveen was a celebrated courtesan of क्या, किसके, है ना, तो ऑब्वियस सी बात है कहाँ के थे, दैट इज ओरछा, ठीक है। Consider the following statement. It is a tale of love and its 10th chapter, evocatively titled Baramasa, engages with the most enduring climatic description of 12 months of the year. Rasik Priya, Kavi Priya, Dhola Maru, Chaur Panchshika. The answer is Kavi Priya, जिसमें उनके बारहमासा के बारे में, मतलब 12 मंथ्स के बारे में भी एक्सप्लेन किया गया है, बनाया गया है, ठीक है। In his which poetic work Keshav Das ji ने डिस्क्राइब किया गया है about nayikas upon the nayika not to leave her and proceed on a journey. एक जर्नी के लिए कि भाई हाँ अभी हम एक लॉन्ग ड्राइव पे चलते हैं भाई, है ना, तो मतलब ना छोड़ने की बात की है, है ना। रसमंजरी में, रसिक प्रिया में, कवि प्रिया में, रागमाला। द आंसर इज कवि प्रिया, ठीक है। In which poetic genre daily life of people in different time period के बारे में, फेस्टिवल्स है ना, वो सारी डिपिक्ट और कंपोज किया गया है। द आंसर इज बारहमासा, ठीक है। मतलब क्योंकि देखिए ना, क्योंकि हर मंथ का एक, जैसे कि देसी महीने होते हैं, आषाढ़ है, फागुन है, है ना, ये चीजें जो हैं मतलब ये किसी ना किसी सीजन के साथ रिलेट करती हैं और उसी के हिसाब से लोगों का मूड होता है, ये चीजें है ना, वो डिपिक्ट करती हैं। Bihari Satsai was authored by whom, किसने बनाई इसको, किसने लिखा? बिहारी लाल। वहीं पे भी, वहां पे भी बिहारी है, यहाँ पे भी बिहारी है। Bihari Satsai is written by Bihari Lal. So the dash constituting 700 verses, है ना, aphorisms and moralizing witticism. Bihari Satsai, Kavi Priya, Bhagavad Puran, Mrigavati. So the answer is Bihari Satsai. Bihari Satsai को कंपोज किस ईयर में किया गया? द आंसर इज 1662 में किया गया। How many number of verses are constituted in Bihari Satsai? 700, 600, 500, 400. The answer is 700. Who was the court poet of Jaipur and worked for Mirza Raja? किसने काम किया था उनके लिए? The answer is Bihari Lal. अभी याद रखना ये कोर्ट पोइट ऑफ जयपुर के हैं, ठीक है ना, ये जयपुर के हैं, वो ओरछा के थे, ठीक है, ये याद रखना। Which patron's name appears in the several verses of Satsai की बहुत सारी जो वर्सेस हैं, जो उसकी लाइंस हैं, उनमें दिया गया है, कौन से पैटर्न का नेम दिया गया है? The answer is Mirza Raja Jai Singh, ठीक है। यहाँ पे Satsai has been largely painted at which sub school of Rajasthan? कौन से स्कूल में उसको सब स्कूल में किया गया? That is answer is Mewar.
Which text was less frequently painted in Pahari school? कौन से टेक्स्ट था जिसको नहीं इतना ज्यादा वो किया गया? That is Bihari Satsai again. Which painting are pictorial interpretation of ragas and raginis? The answer is Ragmala, क्योंकि राग्स एंड रागिनीज जितनी भी है मतलब म्यूजिकल्स हैं ये, है ना, that is based on purely music, ठीक है। रागमाला में उसको पेंट किया गया है। Dash are traditionally envisaged in the divine और form in a romantic और devotional context by musician and poets. Rasa, Shringar, Bhav, ragas. The answer is ragas, क्योंकि जितने भी अलग-अलग राग हैं उनके बारे में इसमें डिपिक्शन दिया गया है। So the next question is Ragmala painting जो है उसमें हर एक फैमिली का एक मेल राग है, एक फीमेल कंसर्ट है। उस फीमेल कंसर्ट को क्या बोला जाता है? द आंसर इज रागिनीज, क्योंकि रागाज एंड रागिनीज, ठीक है। रागमाला पेंटिंग जो है उनको अरेंज किया गया एक एल्बम में, ठीक है ना। Dash folios organised in the format of the families, कितने कितने फोलियोज में उसको कन्वर्ट किया गया या उसको अरेंज किया गया, दैट इज 36 और 42, ठीक है। What is Hindol? Hindol painting है, राग है, पोइम है, ये डांस है, दैट इज अ राग, ठीक है। और कौन से अलग-अलग राग है? भैरव राग है, मालकोश है, हिंडोल है, दीपक है, मेघ है, श्री राग है। वैसे तो 33 राग्स हैं टोटल, ठीक है ना। Sohni Mahiwal and Mergawat etcetera the romantic tales, मतलब कुछ फोक टेल्स हैं, है ना, इलस्ट्रेटेड इन विच स्कूल, किस स्कूल में बनाई गई? राजस्थानी स्कूल में, ठीक है। इन विच ईयर चौर पंचशिखा को कंपोज किया गया? द आंसर इज 1500 में उसको चौर पंचशिखा को कंपोज किया गया। चौर पंचशिखा 1500 मेवाड़ में किया गया। NC Mehta collection is founded by in which region now? That is now in Ahmedabad, Gujarat में अभी इसको सेव किया गया है। In Gujarat Chaur Panchshikha Mewar 1500 is found in whose areas, मतलब कहाँ पे है? That is in NC Mehta collection. तो गाइज आज के लिए हम इतना ही करेंगे। Thank you very much guys. अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज इसे आगे फॉलो करें, लाइक करें, शेयर करें और हाँ सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you very much guys, bye bye everyone.